How to fix Netflix not working error code NW 316 problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पर एक एरर देख सकते हैं जो कि आपको नेटफ्लिक्स पर काफ़ी बार दोस्तों यहाँ पर सामने आया होगा, ठीक है। तो यदि आपको भी ऐसा प्रॉब्लम आया है और दोस्तों आप इसको फिक्स नहीं कर पा रहे तो दोस्तों मैं आपको आज के इस वीडियो पर इसका सॉल्यूशन बताऊंगा और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको जो है इसका रीज़न बताऊंगा कि आ, ये प्रॉब्लम जो है आपको क्यों आ रहा है और कैसे करके इसको फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। तो यदि आपको भी ये प्रॉब्लम को फिक्स करना है तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो के साथ जो है बने रहेगा। साथ ही साथ दोस्तों यदि आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब करके bell icon को भी क्लिक कर दीजिएगा। और यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको यदि ऐसा प्रॉब्लम आ जाता है तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है वो बेसिकली आपको इंटरनेट कनेक्शन के वजह से आते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ भी है कि नो इंटरनेट कनेक्शन या फिर नो नेटवर्क कनेक्शन, ठीक है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम जो है आपको इंटरनेट कनेक्शन के वजह से आते हैं, तो इसको कैसे फिक्स करना है, ठीक है। तो यदि आपको भी इसे फिक्स करना है तो यहाँ पर दोस्तों जो प्रोसेस है उसको स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा। तो सबसे पहले तो दोस्तों सेटिंग पर जाइए, अपना यहाँ पर दोस्तों SIM card and mobile networks को ओपन कीजिए, अपना सिम को सेलेक्ट कीजिए और दोस्तों प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप पर जाइए और अपना जो नेटवर्क कनेक्शन है उसको स्विच कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों नेटवर्क कनेक्शन को जो है फोर जी से थ्री जी कर दीजिएगा, थ्री जी से फोर जी कर दीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों आप जो है अपना नेटवर्क को स्विच कीजिएगा। तो स्विच करने के बाद जो है दोस्तों आप बैक कीजिए, अपने मोबाइल को फ्लाइट मोड कीजिए। फ्लाइट मोड करने के बाद दोस्तों उसको फ्लाइट मोड को जो है हटा दीजिएगा, ठीक है, उसको डिसेबल कर दीजिए। और दोस्तों उसके बाद जो है आपको नेटवर्क को रीसेट करना होगा, ठीक है, नेटवर्क सेटिंग को। तो उसके लिए दोस्तों आप यहाँ सर्च, यहाँ पर दोस्तों आप टाइप कर सकते हैं, ठीक है, सर्च सेटिंग पर यहाँ पर आप टाइप कीजिए नेटवर्क सेटिंग रीसेट, या फिर जाइए कनेक्शन एंड शेयरिंग पर और यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे मिल जाएगा reset wifi mobile and Bluetooth, ठीक है। तो आपको जो है इसको रीसेट करना होगा, तो नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कीजिए। तो इसको जो है रीसेट करने के बाद, ठीक है, बैक कर दीजिए और अपना मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। मोबाइल रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों नेटफ्लिक्स पर जाइए और देखिए आपका प्रॉब्लम फिक्स हो चुका होगा और आपको एरर नहीं आएगा, ठीक है। तो यदि इसके बाद जो है आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाता है तो अच्छी बात है, और यदि आपका जो प्रॉब्लम है इसके बाद भी फिक्स नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप जाइए प्ले स्टोर पर और अपना जो एप्लीकेशन है दोस्तों उसको सर्च कीजिए नेटफ्लिक्स, और नेटफ्लिक्स को सर्च करने के बाद आप उसको अपडेट कर दीजिएगा, ठीक है। तो इसको अपडेट करने के बाद जो है दोस्तों आप बैक कीजिए और जाइए अपना सेटिंग पर और उसके बाद दोस्तों स्क्रॉल डाउन कीजिए, ठीक है। यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है और एप्लीकेशन पर जाना है, उसके बाद manage app, manage app, install app या फिर ऐप मैनेजमेंट करके आपको ऑप्शंस मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है नेटफ्लिक्स। तो दोस्तों यहाँ पर हम थोड़ा सा वेट करते हैं। तो अभी दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च करना है नेटफ्लिक्स।
तो यहीं पर आपको मिल जाएगा एन पर। तो नेटफ्लिक्स का जो डेटा है दोस्तों उसको क्लियर आप कर दीजिए, ठीक है। तो डिलीट ऑल डेटा आप कीजिए नेटफ्लिक्स का। उसके बाद दोस्तों बैक कीजिए और अपना मोबाइल को दोबारा से रिस्टार्ट कीजिए और रिस्टार्ट करते ही दोस्तों नेटफ्लिक्स को जो है लॉगिन कीजिए, ठीक है। क्योंकि दोस्तों क्लियर डेटा करने से आपका जो डेटा से वो डिलीट हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आज आपका जो डेटा है वो डिलीट, सिर्फ यहाँ पर वही डिलीट होगा, आपका रूटर क्लियर हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों आपका जो डाउनलोड सॉन्ग्स है वो डिलीट नहीं होगा, ठीक है। और दोस्तों आपका जो भी प्लेलिस्ट वगैरह आपने क्रिएट किया है वो भी डिलीट नहीं होगा। सिर्फ यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन है वो लॉग आउट हो जाएगा, रिस्टार्ट हो जाएगा, रिफ्रेश हो जाएगा, ठीक है। तो ये करने के बाद दोस्तों आप उसको लॉगिन कीजिए और आप चेक कीजिए प्रॉब्लम फिक्स हो गया, ठीक है। आपका जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगा और दोस्तों आपको एरर भी शो नहीं होगा। तो इस तरह से जो है दोस्तों आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। और दोस्तों ये जो कंप्लीट सॉल्यूशन मैंने आपको बताया है उसको फॉलो कीजिए और आपका जो प्रॉब्लम है वो डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। यदि आपको कोई प्रॉब्लम आता है तो दोस्तों आप हमें Twitter पर मैसेज जरूर कीजिए। आपको जो है Twitter का लिंक वो भी डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, ठीक है। फॉलो कीजिए, उसके बाद मैसेज कीजिए। उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो पसंद आएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो दोस्तों वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thanks for watching.